हेलो बच्चों, नमस्कार, जय pw. सभी फ्यूचर डॉक्टर्स को मेरा सलाम। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे और जबरदस्त पढ़ाई कर रहे होंगे और दिखाई भी दे रहा है कि आप लोग जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं, जबरदस्त पढ़ाई कर रहे हैं। बच्चे, मैं सुनील कुमार यादव आपका स्काई सर दोबारा से एक बार आप लोगों के सामने हाजिर हूं इस Mind Map सीरीज में लेकर complete chapter that is biotechnology and its application. बच्चे, ये वाला जो चैप्टर है ये अपना previous chapter that is biotechnology principle and processes जो है उसी का मैं कहूं कि आगे वाला पोर्शन है, जिसमें हम डील करने वाले हैं कि biotechnology का हमने किन किन एरियाज में यूज लिया एंड कौन कौन से प्रोडक्ट जो थे वो उससे प्रोड्यूस करे। तो चलिए दोस्तों, कहानी शुरू करते हैं एप्लीकेशंस ऑफ biotechnology के बारे में, बड़े ध्यान से देखिएगा। बच्चे, जब भी पूछे कि biotechnology के क्या क्या एप्लीकेशन है, अपन किन किन एरियाज में biotechnology को यूज कर रहे हैं, तो अपन एग्रीकल्चर में biotechnology को यूज कर रहे हैं, थेरेप्यूटिक्स में यूज कर रहे हैं, that is recombinant DNA technology के थ्रू हमने बहुत सारी मेडिसिन बनाई है। नेक्स्ट, डिजीज के डायग्नोसिस में भी हम biotechnology को यूज कर रहे हैं, that is energy production, that is biofuel वगैरह के प्रोडक्शन में भी हम biotechnology को यूज करने हैं। बायो रेमेडिएशन में, मतलब एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के थ्रू, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के थ्रू पॉल्यूटेंट को रिमूव करने से, वाटर के पॉल्यूटेंट को, सोइल के पॉल्यूटेंट को रिमूव करने में भी, दैट इज बायो रेमेडिएशन में भी हम biotechnology को यूज कर रहे हैं। एंड प्रोसेस्ड फूड जो था उस प्रोसेस्ड फूड के फॉर्मेशन में भी हम biotechnology को यूज कर रहे हैं। तो दोस्तों, हम कहानी शुरू करते हैं, वो करते हैं biotechnology का यूज किसमें, एग्रीकल्चर में यूज से। बड़े ध्यान से देखिएगा बच्चे, जब भी पूछे कि biotechnology का यूज हम किसमें कर रहे थे, एग्रीकल्चर में कर रहे थे, बोलो हाँ कि ना। अब सवाल यह था कि एग्रीकल्चर जो था उस एग्रीकल्चर में हमें मेन काम जो करना था वो मेन काम ये करना था कि प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना था एंड क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट जो था उसको इंप्रूव करना था। जैसा कि आपको पता है कि पॉपुलेशन लगातार बढ़ती जा रही है, फूड मटेरियल की डिमांड भी लगातार बढ़ती जा रही है, लेकिन अवेलेबल, अवेलेबल फूड मटेरियल जो हमारे पास है वो बहुत कम है। तो हमारे सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि इतनी बड़ी पॉपुलेशन के लिए फूड अवेलेबल कराना है, उनका पेट भरना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, उनके लिए फूड मटेरियल अवेलेबल कराना पड़ेगा। तो हमने बोला इंक्रीजिंग फूड प्रोडक्शन, उसके लिए हमने टोटल मिला के, टोटल मिला के अपने पास एग्रीकल्चर में थ्री ऑप्शन थे। पहला ऑप्शन था agrochemical based agriculture. Agrochemical based agriculture में हम क्या काम कर रहे थे, हम केमिकल फर्टिलाइजर यूज कर रहे थे एंड केमिकल पेस्टिसाइड यूज कर रहे थे। हमने बोला इसमें अपन ने क्या काम किया, इसमें अपन ने क्या काम किया, केमिकल फर्टिलाइजर एंड यहां पे यूज किया हमने केमिकल पेस्टिसाइड्स। बेटा chemical fertiliser and chemical pesticides का हमने यूज किया ताकि हम प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज कर सके। अब ये फायदा तो हमें मिला कि प्रोडक्टिविटी जो थी वो प्रोडक्टिविटी तो क्या हुई, इंक्रीज हुई। किससे? केमिकल फर्टिलाइजर को यूज करके एंड केमिकल पेस्टिसाइड्स का यूज करके। लेकिन दिक्कत ये थी, दिक्कत ये थी कि जब हमने एक्सेस केमिकल का यूज किया तो क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट धीरे धीरे क्या होने लगा, कम होने लगा। मतलब उन केमिकल्स के यूज की वजह से हमारी बॉडी पे कुछ ना कुछ एडवर्स इफेक्ट पड़ने लगे। बोलो हाँ कि ना। फिर एक दूसरा तरीका था और उस दूसरे तरीके को बोलते हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग या मैं कहूं ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर। इस ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर में, इस ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर में हम क्या यूज करते हैं, हम यहां पे यूज करते हैं बायो फर्टिलाइजर्स एंड बायोपेस्टिसाइड्स। यहां पे अपन बायो फर्टिलाइजर्स एंड बायोपेस्टिसाइड्स का यूज करते हैं। किस चीज के लिए, किस चीज के लिए, किस चीज के लिए? ताकि हम अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर पाए। लेकिन दिक्कत यह थी कि bio fertiliser and bio pesticide का हम यूज कर रहे थे और ये बहुत अच्छी चीज थी कि इसमें कोई केमिकल नहीं था, लेकिन दिक्कत यह थी कि इसकी वजह से, इसकी वजह से हम प्रोडक्ट की क्वालिटी तो खूब सारी इंप्रूव कर ली, लेकिन प्रोडक्टिविटी को उस लेवल तक नहीं बढ़ा पाए जितनी लेवल तक हमें बढ़ाने की जरूरत थी। बोलो हाँ कि ना। अब हमारा काम था तीसरा तरीका, जिसमें हमने काम में लिया genetically engineered, genetically, genetically engineered crop based agriculture. That is हमने जेनेटिक इंजीनियरिंग पे बेस्ड फार्मिंग करना शुरू किया और जेनेटिक इंजीनियरिंग पे बेस्ड फार्मिंग में हमने क्या काम किया, किसी भी प्लांट जो था उसके जेनेटिक मटेरियल जो था उस जेनेटिक मटेरियल को मॉडिफाइड किया, मतलब उसके जेनेटिक मटेरियल में डिजायर्ड जीन को इंट्रोड्यूस किया और डिजायर्ड जीन को इंट्रोड्यूस करने के बाद उस प्लांट का जेनेटिक मटेरियल जो था जो बदल गया, मॉडिफाइड हो गया, ऐसे प्लांट को हमने बोल दिया, वो बोल दिया हमने क्या बोल दिया, जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट, या उसी को बोलते हैं ट्रांसजेनिक प्लांट, या उसी को बोलते हैं टेलर मेड प्लांट्स। तो हमें बात यही करनी है कि हमने जो जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट और ट्रांसजेनिक प्लांट और टेलर मेड प्लांट बनाया, इन टेलर मेड प्लांट से हमने कौन कौन से गोल अचीव कर लिए। दैट इज हमने बोला कि ये जेनेटिकली मॉडिफाइड जो प्लांट्स बनाए इनके क्या क्या यूज हमने लिए। हमें यहीं पे मेन बात करनी है। बोलो हाँ कि ना, बड़े ध्यान से देखिएगा। अब सवाल था कि use of GM plants, GM plants का क्या यूज किया। बेटा जीएम प्लांट्स का सबसे पहला जो अपने पास यूज था वो था enhance nutritional value of food. बेटा जीएम प्लांट हमने बनाया, उसमें हमने क्या काम किया कि उसका सबसे फेमस एग्जांपल अपने पास है, वो अपने पास है गोल्डन राइस।
सबसे फेमस एग्जांपल क्या है? गोल्डन राइस। एग्जैक्टली में हमने राइस में बीटा कैरोटीन वाली जीन डाल दी और बीटा कैरोटीन वाली जीन जो थी वो डाल दी, जिससे राइस जो था वो राइस जो था वो नॉर्मल राइस कैसे राइस में कन्वर्ट हो गया, वो हो गया गोल्डन राइस में कन्वर्ट। और अब इस गोल्डन राइस में बीटा कैरोटीन प्रेजेंट है और बीटा कैरोटीन ही तो है जिससे क्या बनता है, विटामिन ए। तो मैं ये कह दूं कि नॉर्मल राइस में vitamin A that is beta carotene नहीं था, लेकिन जो ही जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू हमने उसमें बीटा कैरोटीन वाली जीन डाली तो अपने पास जो गोल्डन राइस बना उस गोल्डन राइस में विटामिन ए प्रेजेंट है। तो बताओ फूड मटेरियल की न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ी कि नहीं बढ़ी? कि पहले जो राइस जा रहा था उसमें मेनली अपने पास था वो स्टार्च था, लेकिन अब स्टार्च के साथ साथ विटामिन ए भी हमारी बॉडी में जाएगा अगर हम गोल्डन राइस को खाएंगे तो। चलूं मैं आगे, नेक्स्ट देखना। दूसरा था to reduce post harvest losses. बेटा पोस्ट हार्वेस्ट हार्वेस्ट लॉसेज जो था इसको कम करने का सबसे फेमस एग्जांपल मेरे पास है फ्लेवर सेवर टमाटो। हमने क्या काम किया कि हमारे पास दिक्कत ये थी कि जो ही टमाटो को हम पेड़ से तोड़ रहे थे, तोड़ने के बाद वो टमाटो दो से तीन दिन तक चल पा रहा था, उसके बाद टमाटो खराब हो जा रहा था, जिसकी वजह से किसान को बहुत ज्यादा लॉस हो रहा था। अब किसान के सामने ये चैलेंज था कि अगर ये टमाटो दो तीन दिन के बजाय अगर सात आठ दिन दस दिन तक अगर फ्रेश दिखे तो बताओ लंबे टाइम तक वो उसे मार्केट में सेल कर सकता है कि नहीं कर सकता है। लंबे टाइम तक वो लोगों को फ्रेश नजर आएगा तो उन्हें उसे बहुत लंबे टाइम तक रखने के लिए चांस मिल जाएंगे, लंबे टाइम तक वो उसको यूज कर पाएंगे। बोलो हाँ कि ना। अब कहानी ये थी कि इसी चीज के लिए कि अपने को टमाटो को लंबे टाइम तक फ्रेश रखना है ताकि किसान जो था वो किसान उसे ज्यादा देर तक मार्केट में बेचने का उसको ज्यादा समय मिल जाए और वो लंबे टाइम तक फ्रेश रहे। इसके लिए जरूरी था कि हमें किसी भी तरह टमाटो की राइपनिंग जीन जो थी उस राइपनिंग जीन की एक्टिविटी को क्या करना था, सप्रेस करना था। अगर राइपनिंग जीन की एक्टिविटी सप्रेस हो गई तो टमाटो जो था वो लंबे टाइम तक क्या रहेगा, फ्रेश रहेगा। इसीलिए साइंटिस्ट लोगों ने एंटीसेंस टेक्नोलॉजी का यूज करके राइपनिंग जीन की एक्टिविटी को क्या कर दिया, सप्रेस। और जब राइपनिंग जीन की एक्टिविटी सप्रेस हुई तो अपने पास जो नया टमाटो बना that that is genetically modified modified plant से जो टमाटो बना वो था फ्लेवर सेवर टमाटो, जो कि लॉन्ग टाइम तक फ्रेश रहता था, लॉन्ग टाइम तक फ्रेश रहता था। नेक्स्ट अगला था to increase tolerance against abiotic stress. आपको पता रहता है कि कई सारे एबायोटिक कंपोनेंट है जो ऑर्गेनिज्म को और प्लांट को और क्रॉप्स को अफेक्ट करते हैं, जैसे ज्यादा सर्दी का पड़ना, कोल्ड, बारिश नहीं हुई, ड्रोट, बहुत ज्यादा गर्मी का पड़ना दैट इज हीट, या बहुत ज्यादा सॉल्टी सॉइल का होना। तो बोला कि ये जो एबायोटिक कंपोनेंट है ये भी प्लांट को अफेक्ट करते हैं, जिससे प्रोडक्टिविटी जो थी वो भी बहुत ज्यादा अफेक्टेड होती है। तो जेनेटिक जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू हमने ऐसे प्लांट बना लिए जो कि इन एबायोटिक कंपोनेंट के अगेंस्ट क्या रखते थे, रेजिस्टेंस। ऐसे प्लांट बना लिए जिन पे सर्दी का इफेक्ट कम से कम पड़े, ऐसे प्लांट बना लिए जो कम वाटर में ही इजीली सर्वाइव कर ले, ऐसे प्लांट बना लिए जो इजीली हीट को सहन कर पाए, या हमने ऐसे प्लांट बना लिए जो कि जो कि सॉल्टी सॉइल में भी इजीली सर्वाइव कर सके, ताकि प्रोडक्टिविटी क्या हो सके, अपनी इंप्रूव हो सके। नेक्स्ट, अगला था to produce biopharmaceutical product. Biopharmaceutical product अपने मेडिसिन वगैरह कुछ बनाना था, और इसका सबसे फेमस एग्जांपल था कि हमने हमने क्या काम किया था, एक transgenic plant that is Brassica napus जो था, उस ब्रेसिका नेपस के सीड से प्रोड्यूस किया था हीरुडिन। और आपको याद होगा ये हीरुडिन एक एंटीकोगुलेंट है जो कि लीचेज में मिलता है। किसमें मिलता है? लीचेज में, दैट इज हिरुडिनेरिया में मिलता है। चलूं मैं आगे। नेक्स्ट, अगला था टू प्रोड्यूस वीडीसाइड और हर्बिसाइड रेजिस्टेंट प्लांट। बेटा जब भी हम कोई chemical that is weedicide use कर रहे थे तो वीडीसाइड का यूज तो unwanted plant that is weeds को मारने के लिए यूज कर रहे थे, लेकिन हमने क्या देखा कि जब हमने खेत में गए और वहां वीडीसाइड को स्प्रे किया तो unwanted plant that is weeds के साथ साथ हमारे जो नॉर्मल प्लांट थे, हमारी जो नॉर्मल क्रॉप थी वो भी डिस्ट्रॉय हो रही थी, उस पर भी वीडीसाइड का इफेक्ट हो रहा था। लेकिन हम चाहते थे कि हमारी क्रॉप को कोई नुकसान नहीं हो, केवल unwanted plant that is weeds ही मरे। तो हमने क्या काम किया, ऐसी क्रॉप तैयार कर ली जिसमें वीडीसाइड के अगेंस्ट रेजिस्टेंस है। अगर वीडीसाइड के अगेंस्ट रेजिस्टेंस की जीन हमने प्लांट में डाल दी तो वो क्या हो गया, वीडीसाइड रेजिस्टेंट प्लांट बन गया। अब अगर हम वहां स्प्रे करेंगे, वीडीसाइड डालेंगे या हर्बिसाइड डालेंगे तो हमारे प्लांट के पास तो उस वीडीसाइड के लिए अगेंस्ट रेजिस्टेंस है, लेकिन जो वीड्स थी, जो अनवांटेड प्लांट्स थे, उनके पास रेजिस्टेंस नहीं है। तो अनवांटेड प्लांट्स जो थे वो तो क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे, लेकिन हमारा नॉर्मल प्लांट सर्वाइव करेगा। बोलो हाँ कि ना। Next, to increase efficiency of mineral use by the plant. बेटा ये क्या कह रहा है कि प्लांट जो था जब वो ग्रोथ करता है तो सोइल से मिनरल्स को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो कुछ प्लांट तो ऐसे हैं जो सोइल से ज्यादा मिनरल एब्जॉर्ब करते हैं, लेकिन जितना यू मिनरल एब्जॉर्ब किया उसका कुछ ही पार्ट वो यूज ले पाते हैं, बाकी जो मिनरल्स था वो सारा का सारा क्या चला गया, बेकार चला गया कि नहीं चला गया। सोइल से तो ले लिया, सोइल को तो खाली कर दिया, लेकिन जितना लिया वो भाई साहब प्लांट यूज नहीं कर पाया। बोलो हाँ कि ना। तो अब हमें ऐसा प्लांट चाहिए था जो सोइल से सोइल से उतना ही न्यूट मिनरल्स ले जितना वो यूज कर पाए, वेस्ट ना करे। तो हमने क्या बोला कि अगर मिनरल्स के यूज की इफिशियंसी इंक्रीज होगी तो हम क्या करेंगे, सोइल में मिनरल्स को लंबे टाइम तक बने रखे रखने में हेल्प करेगी। सोइल में मिनरल को लंबे टाइम तक बने रखने में हेल्प करेगी, मतलब सोइल में सोइल में मिनरल्स जो थे वो ज्यादा टाइम तक रहेंगे, मतलब सोइल जल्दी एग्जॉस्ट नहीं होगी। तो यही बात लिख रखी है कि this prevent early exhaustion of fertility of soil, कि सोइल की फर्टिलिटी को जल्दी खत्म होने से बचा पाएंगे, क्योंकि जितने ज्यादा देर तक सोइल में मिनरल रहेंगे फर्टिलिटी ऑफ सोइल उतने लंबे टाइम तक बनी रहेगी। अगला था To to reduce reliance that is dependence on chemical pesticide. अब हमने क्या बोला कि हमें प्रोडक्टिविटी बढ़ानी थी तो हम क्या काम कर रहे थे, केमिकल पेस्टिसाइड का यूज कर रहे थे। तो हम ये चाह रहे थे कि हमारे पास कोई प्लांट ही ऐसा बन जाए जिस प्लांट में ही खुद पेस्टिसाइड के अगेंस्ट रजिस्ट, पेस्ट के अगेंस्ट रेजिस्टेंस हो, ताकि हमें केमिकल्स को स्प्रे करने की जरूरत ना पड़े। तो हमने केमिकल पेस्टिसाइड पे, केमिकल पेस्टिसाइड पे डिपेंडेंस को घटाने के लिए क्या काम किया, हमने पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट्स बनाए, पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट बनाए। और दो बड़े फेमस एग्जांपल अपने पास है, that is insect resistant plant and दूसरा नीमेटोड रेजिस्टेंट प्लांट। अपन वन बाय वन करके बात करते हैं, बड़े ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं, आपको बता दूं पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट्स के बारे में, जिनमें सबसे पहला अपने पास है इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट। बच्चे आपको बता दूं ये जो पोर्शन था जिनमें हम पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट के बारे में बात करेंगे एंड नीमेटोड रेजिस्टेंट प्लांट के बारे में बात करेंगे। बच्चे ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट पोर्शन है जिसमें से क्वेश्चन पूछ पूछ के पूछा हुआ है। अरे हाँ कि ना, मतलब कंसंट्रेशन का level up to the mark बनाए रखना है। बेटा पेस्ट रेजिस्टेंस प्लांट में सबसे पहले हम बात कर रहे हैं, वो बात कर रहे हैं इंसेक्ट रेजिस्टेंस प्लांट के बारे में। अरे हाँ कि ना, अब इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट का सबसे फेमस एग्जांपल है वो है बीटी प्लांट्स और बीटी कॉटन। सवाल यही था सर ये बीटी प्लांट और बीटी कॉटन एग्जैक्टली में है क्या? बच्चे एग्जैक्टली में एक बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया का नाम है बेसिलस थुरिंजेंसिस। बैक्टीरिया का क्या नाम है? Bacillus thuringiensis. Bacillus thuringiensis bacteria में एक जीन होती है, दैट जिस जीन को अपन बोलते हैं क्राइजीन। वो क्राइजीन एक प्रोटीन बनाती है और वो प्रोटीन ऐसी थी जो कि इंसेक्ट्स को किल करने का काम करती है और उस प्रोटीन को बोलते हैं इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन, या मैं कह दूं इंसेक्टिसाइडल टॉक्सिन। कौन बनाती है? बेसिलस थुरिंजेनेसिस की क्राइजीन बनाती है। क्या बनाती है? एक टॉक्सिक प्रोटीन बनाती है जिसको बोलते हैं इंसेक्टिसाइडल टॉक्सिन, जो किसको? इंसेक्ट को किल करने का काम करती है। तो हमने क्या देखा कि अपने पास, अपने पास प्लांट्स थे कुछ जिनमें इंसेक्ट की वजह से डिजीज प्रोड्यूस हो रही थी, जिसकी वजह से प्रोडक्टिविटी बहुत क्या हो रही थी, कम। तो हमने क्या काम किया, इस बेसिलस थुरिंजेनेसिस की इस क्राइजीन को जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू किसमें ट्रांसफर कर दिया, प्लांट में। और ऐसे प्लांट जिसमें बेसिलस थुरिंजेनेसिस की क्राइजीन को ट्रांसफर किया गया, उस प्लांट को ही हमने बोल दिया बीटी प्लांट। तो हेयर बीटी वर्ड का मतलब है बेसिलस थुरिंजेनेसिस, मतलब इसमें बेसिलस थुरिंजेनेसिस की कौन सी जीन डाली है, क्राइजीन डाली है। अरे हाँ की ना। अब सवाल था सर बेसिलस थुरिंजेनेसिस की जो क्राइजीन थी जिससे अपने पास इंसेक्टिसाइडल टॉक्सिन या मैं कह दूं इंसेक्टिसाइडल जो प्रोटीन बन रही थी जो कि इंसेक्ट्स को किल कर रही थी, क्या वो ऑल टाइप ऑफ इंसेक्ट को किल कर देती है? नहीं भैया, एग्जैक्टली में जो इंसेक्टिसाइडल टॉक्सिन था वो इंसेक्ट के तीन जेनर, इंसेक्ट के तीन अपने पास ऑर्डर थे उन पे काम करता है। ओनली कितने ऑर्डर्स पे? एनसीईआरटी माता ने दिया है तीन ऑर्डर्स पे। सबसे पहला ऑर्डर है मेरे पास लेट लेपिडोप्टेरन्स। लेपिडोप्टेरन्स जो ऑर्डर था उसमें अपने पास आते हैं tobacco budworm, army worm, cotton bollworm and corn borer. Corn borer ये किसमें आते हैं? ये अपने पास आते हैं लेपिडोप्टेरन्स में। इनको किल करने का काम करती है। दूसरा अपने पास था, अपने पास था कोलियोप्टेरन्स। कोलियोप्टेरन्स में अपने पास आता है, वो आता है बेटा बीटल्स। क्या आता है अपने पास? बीटल्स। एंड तीसरा ऑर्डर था डाइप्टेरन्स, और डाइप्टेरन्स में अपने पास आती है फ्लाइज एंड मॉस्किटोज। एग्जैक्ट में इन तीन ऑर्डर के जो इंसेक्ट्स थे उनको किल करने का काम करता है, वो करता है इंसेक्टिसाइडल टॉक्सिन। अब सवाल था सर इंसेक्टिसाइडल टॉक्सिन इन तीन ऑर्डर के इंसेक्ट्स को किल करता है, that is lepidopterans, coleopterans and dipterans. इसको मैं सीधा बोल दूं तो ये मेरे पास होगा एलसीडी, मतलब एलसीडी वाले ऑर्डर के इंसेक्ट्स को किल करता है कौन? इंसेक्टिसाइडल टॉक्सिन। अब सवाल था सर क्या एक ही टाइप का इंसेक्ट इंसेक्टिसाइडल टॉक्सिन जो था वो इन तीनों के तीनों ऑर्डर के इंसेक्ट को मार देगा? मैं कहूंगा नहीं, नहीं, ऐसा नहीं है। सवाल था सर क्यों नहीं है? क्योंकि बेटा जो बीटी टॉक्सिन था, जो इंसेक्टिसाइडल टॉक्सिन था, वो एग्जैक्टली में इंसेक्ट के ग्रुप के लिए स्पेसिफिक था। अरे हाँ कि ना, मतलब लेपिडोप्टेरन्स को मारने के लिए हमें एक अलग तरह की प्रोटीन चाहिए, और उस लेपिडोप्टेरन्स में भी, उस लेपिडोप्टेरन्स में भी अगर हमें कॉटन बॉलवॉर्म को मारना है तो अलग तरह की प्रोटीन चाहिए, अगर कॉर्न बोरर को मारना है तो अलग तरह की प्रोटीन चाहिए। तो इसका मतलब यह था कि ये इंसेक्टिसाइडल टॉक्सिन जो था ये इंसेक्ट के किसी स्पीसीज और ग्रुप का स्पेसिफिक था, मतलब इंसेक्ट की अलग अलग स्पीसीज के लिए हमें अलग अलग तरह की क्राइजीन की रिक्वायरमेंट पड़ रही थी ताकि अलग अलग तरह के इंसेक्टिसाइडल टॉक्सिन बन सके और वो अलग अलग टाइप के इंसेक्ट को मार सके। तो यार फिर तो जब भी हमें बात करना पड़े कि हमें ये सेलेक्ट करना पड़े, अगर हमें सेलेक्ट करना पड़े कि हमें कौन सी वाली क्राइजीन लेनी है, कौन सी वाली क्राइजीन लेनी है, तो जीन को सेलेक्ट करने के लिए हमें दो चीजों का पता होना चाहिए। हमें पहले तो पता होना चाहिए कि अपने पास कौन सी क्रॉप में डालनी है, प्लांट के बारे में पता होना चाहिए, एंड दूसरा उस प्लांट में कौन से वाला इंसेक्ट जो था, कौन से वाला पेस्ट डिजीज प्रोड्यूस कर रहा है। मान लीजिए क्रॉप का सिलेक्शन किया कि भैया हमें जो क्रॉप थी वो क्रॉप चाहिए, कौन सी चाहिए हमें, क्रॉप चाहिए कॉटन चाहिए। अरे हाँ कि ना, हमने बोला क्रॉप कौन सी चाहिए, कॉटन। हमने बोला कॉटन में इंफेक्शन कौन कर रहा है, हमने मान लिया कॉटन जो था उसमें कॉटन बॉलवॉर्म इंफेक्शन कर रहा है। दो चीजों का डेटा हुआ कि कॉटन की क्रॉप है और क्या कर रहा है, कॉटन बॉलवॉर्म इंफेक्शन कर रहा है। हमने बोला अगर कॉटन की क्रॉप में कॉटन बॉलवॉर्म के इंफेक्शन को रोकना है तो हमें बेसिलस थुरिंजिएंसिस जो थी उससे जीन लेनी पड़ेगी cry first AC and cry second AB. यही वो जीन थी जो उस प्रोटीन का फॉर्मेशन करेगी जो कि कॉटन बॉलवॉर्म्स को मार पाए, जो कि कॉटन बॉलवॉर्म को मार पाए। अगर अपने पास, अपने पास क्रॉप जो थी वो क्रॉप थी अपने पास मेज।
अरे हाँ कि ना, मेज प्लांट था, दैट इज कॉर्न वाला प्लांट था, मेज प्लांट था। मेज प्लांट में कॉर्न जो था उस कॉर्न में होल बनाने का काम कर रहा था, वो कर रहा था कॉर्न बोरर। कौन कर रहा था बेटा? कॉर्न बोरर। ये मेरे पास इंसेक्ट था। तो हमने बोला दो चीजों का पता हुआ कि अपने पास प्लांट कौन सा है, प्लांट है मेज का, और हमने बोला कि उसमें इंफेक्शन कौन कर रहा है, बोला उसमें इंफेक्शन करना है कॉर्न बोरर। तो अगर कॉर्न बोरर को मारना है तो बोला कि भैया बेसिलस थुरिंजिएंसिस की कौन सी जीन ले, तो बोला उसके लिए आपको क्राई फर्स्ट एबी जीन लेनी पड़ेगी, क्योंकि यही जीन वो प्रोटीन बना सकती है जो कि कॉर्न बोरर को मार सके या उसे कंट्रोल कर सके। बोलो हाँ कि ना। तो इसीलिए तो मैंने बोला आपसे कि जब भी हमें जीन सेलेक्ट करनी हो तो जीन का सिलेक्शन दो चीजों पे डिपेंड करता है, क्रॉप पे एंड उस क्रॉप में इंफेक्शन करने वाले पेस्ट पे। दैट इज हमें यह पता करना है कि कौन सी क्रॉप में कौन सा टारगेट पेस्ट है जिसको मारना है। ये बिल्कुल एनसीईआरटी माता की लाइन है, बड़े ध्यान से देखिएगा। चले, और ये डेटा भी याद रखना है, पूछेगा cry first AC gene and cry second AB gene जो थी वो किसके कंट्रोल में काम में आती है? कॉटन बॉलवॉर्म के कंट्रोल में। जब भी पूछे पूछे क्राई फर्स्ट एबी किसमें काम आती है, तो ध्यान रखना कॉर्न बोरर के कंट्रोल में काम आती है। <coughs> चलो मैं आगे। अब सवाल था सर आप ये बताइए, ये बात तो ठीक है लेकिन इसकी मैकेनिज्म क्या है? बेटा बड़े ध्यान से सुनना। मान लीजिए मेरे पास ये बेसिलस थुरिंजिएंसिस है, ये बेसिलस थुरिंजिएंसिस का जेनेटिक मटेरियल है, इसमें हमने बोला ये रेड वाली ये अपने पास क्राइजीन है। हमने बोला ये क्राइजीन का ट्रांसक्रिप्शन होगा, एमआरएनए बनेगा, एमआरएनए से बनेगी प्रोटीन। ये जो प्रोटीन बनी ये एग्जैक्टली में ये प्रोटीन एक इनएक्टिव टॉक्सिन है। क्या है बेटा? Inactive toxin. अब बड़ा फेमस सा सवाल पूछा जाता है कि बताओ ये प्रोटीन जो थी, ये प्रोटीन जो थी जो कि इंसेक्ट्स को किल करने का काम कर रही थी, ये बैक्टीरिया को किल क्यों नहीं करती? क्योंकि बैक्टीरिया के शरीर में ये हमेशा किस फॉर्म में होती है? इनएक्टिव फॉर्म में होती है। और इस इनएक्टिव टॉक्सिन को ही तो अपन बोलते हैं प्रोटॉक्सिन, इसी को अपन बोलते हैं प्रोटॉक्सिन। ये प्रोटॉक्सिन इनकी फॉर्म में था। बोलो हाँ कि ना? सवाल था कि ये प्रोटॉक्सिन था और अगर इस प्रोटॉक्सिन को किसी भी तरीके से इंसेक्ट ने, किसी स्पीसीज, स्पेसिफिक स्पीसीज के इंसेक्ट ने इंटेक किया तो उसकी बॉडी में जाके ये प्रोटॉक्सिन क्या हो जाएगा? एक्टिव हो जाएगा, और एक्टिव होके उसको क्या कर देगा? इंसेक्ट को किल कर देगा। सवाल था कि हमें इसी चीज का तो सर फायदा उठाना था, तो हमने क्या काम किया, हमने इस बेसिलस थुरिंजिएंसिस की इस क्राइजीन को प्लांट में ट्रांसफर कर दिया। मान लीजिए मेरे पास कॉटन प्लांट है, इस कॉटन प्लांट में बेसिलस थुरिंजिएंसिस की जीन को ट्रांसफर कर दिया तो ये क्या बन गया? बीटी कॉटन। अरे हाँ कि ना, अगर मैं यही मेज में कर देता तो बीटी मेज, अगर मैं सोयाबीन में कर देता तो बीटी सोयाबीन। अरे हाँ कि ना, तो इस तरह से कई सारे अलग अलग बीटी प्लांट्स तैयार किए गए। हमने मान लीजिए कि ये अपने पास कोई बीटी कॉटन था, ये बीटी प्लांट था जिसमें बेसिलस थुरिंजिएंसिस की क्राइजीन को ट्रांसफर कर दिया। अरे जब क्राइजीन को हमने ट्रांसफर कर दिया तो अब इस प्लांट की ईच एंड एवरी सेल में बताओ ये cry protein that is crystalline protein जो कि इनएक्टिव प्रोटीन है वो बनेगा कि नहीं बनेगा? यस, इसके हर एक सेल में बन गया। अब हुआ क्या, ये कोई मेरे पास इंसेक्ट है, ये इंसेक्ट आया और ये इंसेक्ट इस प्लांट की लीव्स पे फीडिंग करने लगता है। जब इस इंसेक्ट ने इस प्लांट की लीव्स पे, बीटी प्लांट की लीव्स पे आके फीडिंग करी, तो इसकी तो सेल के हर एक पार्ट में अपने पास ये inactive toxin that is crystalline protein था कि नहीं था? जो ये फीडिंग करेगा तो ये क्रिस्टलाइन प्रोटीन इस इंसेक्ट के शरीर में गया कि नहीं गया? बिल्कुल गया। ये इंसेक्ट के शरीर में गया और ये पहुंचा इंसेक्ट की इंसेक्ट की गट वाले पार्ट में, और इंसेक्ट की गट के अंदर का मीडियम एल्कालाइन मीडियम होता है, जिसकी पीएच जो होती है वो पीएच होती है लगभग लगभग आठ के आसपास। जब लगभग आठ के आसपास पीएच के एल्कालाइन मीडियम में ये crystalline protein that is inactive toxin गया, तो ये प्रोटीन उस एल्कालाइन मीडियम में जाके हुई ये क्रिस्टलाइन प्रोटीन जो थी ये वहां पे हुई डिजोल्व, और ये टॉक्सिन जो कि इनएक्टिव पड़ा था ये क्या हो गया, एक्टिव। इसीलिए मैंने लिखा कि crystalline protein is dissolved in the alkaline medium of midgut, जिसकी वजह से टॉक्सिन का क्या हुआ, एक्टिवेशन। और ये एक्टिवेटेड टॉक्सिन अब क्या काम करता है कि इस इंसेक्ट की मिडगट की एपिथेलियल जो सेल्स थी उस मिडगट की एपिथेलियल सेल्स की सरफेस पे जाके जुड़ गया। तो हमने यही लाइन लिखी कि active toxin bind to epithelial cell of midgut, midgut की एपिथेलियल सेल्स की सरफेस से जुड़ गया। और जुड़ के इसने क्या काम किया, मिडगट जो थी उस मिडगट में पोर्स का फॉर्मेशन कर दिया। किसका फॉर्मेशन कर दिया इसने, मिडगट में पोर्स का फॉर्मेशन कर दिया। अरे जब मिडगट में पोर्स बन गए, मिडगट में पोर्स बन गए, उसकी वजह से क्या हुआ, मिडगट की सेल्स जो थी उनमें स्वेलिंग हुई, और स्वेलिंग की वजह से उन सेल्स का हो गया लाइसिस, वो सेल फट गई, उन सेल की हो गई डेथ। अरे जब मिडगट की सेल डिस्ट्रॉय हो गई तो हमने बोला उसकी वजह से अब जब मिडगट वाला ही तो पार्ट था जहां पे इंसेक्ट में फूड मटेरियल का एब्जॉर्प्शन हो रहा था, अरे सबसे ज्यादा एब्जॉर्प्शन वहीं पे तो हो रहा था, जब मिडगट ही डिस्ट्रॉय हो गई, मिडगट की सेल्स ही डिस्ट्रॉय हो गई, तो अब अब भाई साहब उस इंसेक्ट में इंसेक्ट में फूड मेटल का एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से इंसेक्ट की क्या हो जाएगी, डेथ। तो इसीलिए हमने लिखा कि ये जो एक्टिवेटेड टॉक्सिन है जब ये मिडगट के एपिथेलियम से बाइंड होता है, इसकी वजह से मिडगट में क्या बनाता है, पोर्स, जिसकी वजह से क्या होता है, swelling and lysis of cells of midgut, और it leads to death of insect, जिसकी वजह से इंसेक्ट की क्या होगी, डेथ। तो यार हमने बोला कि हमने प्लांट को ही वो पावर दे दी कि अगर कोई इंसेक्ट यहां आके फीडिंग करेगा तो वो इंसेक्ट मर जाएगा, वो इंसेक्ट क्या होएगा, मर जाएगा। इसके लिए हमें किसी भी पेस्टिसाइड को छिड़कने की, उसका स्प्रे करने की जरूरत नहीं है। प्लांट जो है उसमें खुद में ही ये एबिलिटी है, क्योंकि हमने उस इंसेक्ट उस इंसेक्ट के अगेंस्ट।
अगेंस्ट काम करने वाली प्रोटीन जो थी, वो प्रोटीन जो थी उसको बनाने वाली जीन दैट इज क्राई जीन जो थी वो ऑलरेडी इसमें डाल दी है। ठीक है जी, ये पूरा का पूरा प्रोसेस एनसीईआरटी मातान में एज इट इज गिवन है, आप इसको लर्न कर लेना। चले यहां पे अपने पास हमने बोला इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट, वो वाला पोर्शन हुआ कवर। हम अगले पोर्शन में मूव करते हैं। अगला पोर्शन है नीमेटोड रेजिस्टेंट प्लांट। बच्चे होता क्या है नीमेटोड में, एक बड़ा फेमस एग्जांपल मेरे पास है। नीमेटोड में अपने पास बड़ा फेमस एग्जांपल है मेरे पास मिलोइडोगाइनी इनकोग्निसिया। बच्चे सबसे पहले आपको पता है ये नीमेटोड है, यही है अपने पास एस्केहेल्मिन्थीज के मेंबर, और एस्केहेल्मिन्थीज के मेंबर वो थे जो कि प्लांट में एंड एनिमल दोनों में ही पैरासाइट की फॉर्म में प्रेजेंट है, मतलब दोनों में ही इंफेक्शन करते हैं। अब अपने पास एनिमल के तो आपने खूब सारे पढ़े थे, लाइक एस्केरिस के बारे में बात किया था आपने, वुचेरेरिया के बारे में बात किया था, एनसाइलोस्टोमा के बारे में बात किया था, ये एनिमल टैक्सोनॉमी में बात किया था। लेकिन अपने पास बड़ा फेमस एग्जांपल है नीमेटोड का, दैट इज मिलोइडोगाइनी इनकोग्निसिया, जो कि टबैको प्लांट की रूट में इंफेक्शन करता है, जिससे टबैको प्लांट्स सोइल से मिनरल्स का एब्जॉर्प्शन सही से नहीं कर पाता। अरे जब वाटर एंड मिनरल का एब्जॉर्प्शन सही से नहीं कर पाएगा, इसलिए टबैको की प्रोडक्टिविटी जो थी वो बहुत ज्यादा क्या होगी, रिड्यूस होगी। तो इस चीज को हमें सही करना था कि किसी भी तरीके से टबैको प्लांट को इस मिलेडोगाइनी इनकोग्निसिया जो था इसके इंफेक्शन से बचाना था। तो इस काम के लिए हमने एक बहुत ही बहुत ही अच्छी सी टेक्निक काम में ली, जिसका नाम था RNA interference technique, that is RNAi. आपको बता दूं आरएनए इंटरफेरेंस टेक्निक जो थी ये एग्जैक्टली एक ऐसी टेक्निक थी, एक ऐसी टेक्निक थी जो कि जीन साइलेंसिंग पे बेस्ड थी। इस पे कौन से प्रोसेस पे, तो जब भी पूछे आरएनएआई टेक्नोलॉजी कौन से प्रोसेस पे काम करती है, तो ध्यान रखना आरएनएआई टेक्नोलॉजी है वो एक प्रोसेस ऑफ जीन साइलेंसिंग है, किसी भी जीन की एक्टिविटी को सप्रेस करने से रिलेटेड है। अरे हाँ कि ना। और ये आरएनएआई टेक्नोलॉजी जो है, ये आरएनएआई टेक्नोलॉजी सभी यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में मिलती है। सवाल था सर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में क्या काम करती है? बेटा यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में सेल्यूलर डिफेंस का ये एक मेथड है। तो जब भी पूछे कि आरएनएआई टेक्नोलॉजी क्या सभी यूकैरियोट में सेल्यूलर डिफेंस का एक मेथड है, आप कहोगे हाँ। और हमने इसी मेथड को यूज किया किसको कंट्रोल करने में, मिलोइडोगाइनी इनकोग्निशिया के इंफेक्शन को कंट्रोल करने में। सवाल ये था सर बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमने कैसे किया? बेटा सबसे पहले हमने मिलोइडोगाइनी इनकोग्निसिया ये लिया, नीमेटोड लिया। हमने इस नीमेटोड में देखा कि इस नीमेटोड में ये कोई एक जीन थी, इस जीन से बन रहा था एमआरएनए, और इस एमआरएनए से बन रही थी कोई स्पेसिफिक प्रोटीन।
हमने बोला कि ये जो स्पेसिफिक प्रोटीन ये जीन से बनने वाले एमआरएनए से बन रही थी, इस जीन ने क्या बनाई, एमआरएनए, एमआरएनए से क्या बनी, प्रोटीन। तो हमने बोला इस जीन से ये स्पेसिफिक प्रोटीन बन रही थी और ये प्रोटीन ऐसी थी जो इस नीमेटोड के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए नेसेसरी थी, असेंशियल थी, या मैं कहूं कि इस नीमेटोड के सर्वाइवल के लिए ये प्रोटीन बहुत बहुत जरूरी थी। मतलब अगर किसी भी तरीके से अगर ये प्रोटीन नहीं बनी, ये प्रोटीन नहीं बनी तो मान लेना अगर प्रोटीन नहीं बनेगी तो नीमेटोड का सर्वाइवल पॉसिबल नहीं है। तो हमने क्या काम किया, हम चाहते हैं कि ये प्रोटीन नहीं बने तो उसके लिए तो हमें इस प्रोटीन को बनाने वाली जीन को साइलेंट करना पड़ेगा। अरे हाँ कि ना, मतलब हमें थोड़ा सा वायलेंट होना पड़ेगा तभी तो जीन क्या होगी, साइलेंट। अरे हाँ कि ना, अगर जीन साइलेंट हो गई, जीन ने अपना काम करना बंद कर दिया तो सीधी बात है जीन से एमआरएनए आगे नहीं बनेगा, एमआरएनए नहीं बनेगा तो प्रोटीन नहीं बनेगा। इसी पे हमें काम करना था। अब सवाल था कि हम करें क्या। बेटा टेक्निक बड़ी प्यारी सी टेक्निक है, बड़े ध्यान से देखना। मतलब हमारी टारगेट जीन हो गई जिसको साइलेंट करना है, वो ये वाली जीन हो गई, ये वाली जीन हो गई जो इस प्रोटीन का फॉर्मेशन कर रही है, जो कि मिलोइडिगानी इनकोग्निसिया के सर्वाइवल के लिए बेहद जरूरी है। हमने इसके लिए क्या काम किया बेटा, हमने मान लिया कि अपने पास हमने मिलोइडिगाइनी इनकोग्निसिया की वो जीन थी उसको आर्टिफिशियली लैब में बनाया। हमने बोला ये हमने उसकी जीन को आर्टिफिशियली लैब में बनाया, ये वाली जीन, जीन को बनाया, ये उसकी प्रमोटर साइट, ये उसकी टर्मिनेटर साइट, बोलो हाँ कि ना। ये ऊपर वाला ग्रीन वाला सेंस स्टैंड और नीचे वाला ब्लू वाला एंटी सेंस स्टैंड। अब हमने क्या काम किया, ये जीन बनाई। अब हमने क्या काम किया, ये जो जीन बनाई अब इसकी एक अपोजिट बनाना था, अपोजिट बनाना था तो क्या किया हम किया, हमने टर्मिनेटर एंड प्रोमोटर साइट को बदल दिया। जब टर्मिनेटर एंड प्रोमोटर साइट, जो प्रोमोटर इधर थी इधर हमने टर्मिनेटर साइट बना दी, जब जो टर्मिनेटर थी उधर हमने प्रमोटर साइट बना दी। जब साइट बदली तो sense and anti sense strand भी बदल गए। जो हरे वाला यहां पे सेंस स्टैंड था वो यहां पे क्या बन गया, एंटी सेंस। जो यहां पे ब्लू वाला एंटी सेंस था वो यहां पे क्या बन गया, सेंस। बोलो हाँ कि ना। अब आपको पता है, आपको पता है कि ये अपने पास हमने बोला आर्टिफिशियली जीन बना ली, ये वाली जीन बना ली और दूसरी इसकी अपने पास कॉम्प्लीमेंट्री जीन हमने बना ली। बोलो हाँ कि ना। अब हुआ क्या, इन दोनों की दोनों जीन्स को हमने क्या काम किया, उस प्लांट में ये जो नीमेटोड की जो आर्टिफिशियली जीन बनाई इनको एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर की हेल्प से हमने प्लांट की सेल में क्या कर दिया, इंट्रोड्यूस। इस वाली जीन को भी इंट्रोड्यूस कर दिया और इस वाली को भी इंट्रोड्यूस कर दिया। बोलो हाँ कि ना। आपको पता है कि एक डबल स्टैंडर्ड डीएनए में जब ट्रांसलेशन होता है तो एंटीसेंस जो था उस एंटीसेंस स्ट्रैंड का ट्रांसलेशन होता है। यहां पे ब्लू वाले एंटीसेंस का ट्रांसलेशन हुआ तो हमने बोला ये ब्लू वाला एमआरएनए बन गया।
यहां पे एंटीसेंस कौन सा था? ग्रीन वाला। इस ग्रीन वाले एंटीसेंस का ट्रांसलेशन हुआ तो ये ग्रीन वाला एमआरएनए बन गया। बोलो हाँ कि ना? अब बताओ ये जो ग्रीन वाला था और ब्लू वाला, ये दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री थे कि नहीं थे? बिल्कुल कॉम्प्लीमेंट्री थे। तो हुआ ये कि प्लांट सेल में ये एमआरएनए ब्लू वाला बना, ये इस ब्लू वाले एंटीसेंस से बना, ये ग्रीन वाला एमआरएनए बना, ये इस ग्रीन वाले एंटीसेंस से बना, तो ये दोनों के दोनों एमआरएनए भी एक दूसरे के क्या होंगे? कॉम्प्लीमेंट्री। अरे जब एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होंगे तो ये दोनों के दोनों जुड़ के किसका फॉर्मेशन करेंगे? डबल स्टैंडर्ड आरएनए का फॉर्मेशन करेंगे। और एनसीईआरटी माता ने ये लिखा कि डबल स्ट्रैंडेड आरएनए जो था एग्जैक्टली में यही वो आरएनए था जो क्या कर रहा था, जो क्या कर रहा था, जो कि अपने पास इनिशिएट करने का काम कर रहा था। किसको? आरएनएआई को। इनिशिएट आरएनएआई। तो एनसीईआरटी माता कहती है कि आरएनएआई किससे इनिशिएट होती है? डबल स्टैंडर्ड डीएनए से। ये डबल स्टैंडर्ड डीएनए हमने बनाया क्योंकि नॉर्मली नेचुरली यूकैरियोटिक सेल में डबल स्टैंडर्ड आरएनए नहीं होता। ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए हमने बनाया। ये जो ही ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए बना तो हर एक यूकैरियोटिक सेल में नेचुरली एक एंजाइम मिलता है जिसको बोलते हैं डाइसर एंजाइम। कौन सा एंजाइम बोलते हैं? Dicer enzyme. उस डाइसर एंजाइम ने इस डबल स्टैंडर्ड डीएनए जो था, इस डबल स्टैंडर्ड डीएनए को छोटे छोटे टुकड़ों में काट दिया। तो डबल स्टैंडर्ड डीएनए के छोटे छोटे जो टुकड़े बने इन्हें बोल दिया एसआईआरएनए। क्या बोल दिया? एसआईआरएनए। फुल फॉर्म है small interfering RNA. Full form क्या है? Small interfering RNA. Small interfering RNA. बोलो हाँ कि ना? जो कि अब अपने पास इस टबैको प्लांट की सेल में प्रेजेंट है। वो क्या प्रेजेंट है? एसआईआरएनए। हाँ कि ना? अब हमने बोला कि टबैको प्लांट की सेल में क्या प्रेजेंट है? एसआईआरएनए। ये नीमेटोड आया, इस नीमेटोड ने आके टबैको प्लांट की लीव्स पे मान लीजिए फीडिंग करना शुरू किया या रूट्स पे फीडिंग करना शुरू किया। जो ही टबैको प्लांट की रूट्स पे आके इसने इन्फेक्शन किया, फीडिंग करना शुरू किया, तो जो ही फीडिंग करेगा तो बताओ ये एसआईआरएनए जो था ये नीमेटोड के बॉडी में जाएगा कि नहीं जाएगा? बिल्कुल जाएगा। और ध्यान रखना इस एसआईआरएनए का डाइजेशन नीमेटोड के एलिमेंट्री कैनाल में पॉसिबल नहीं है। तो ये एलिमेंट्री कैनाल में गया और वहां से डायरेक्टली नीमेटोड की कहां चला गया? सेल्स में चला गया। अरे हाँ कि ना? अब नीमेटोड की सेल्स में गया और नीमेटोड की सेल में गया और सेल में जाके इस एसआईआरएनए ने क्या काम किया? इस एसआईआरएनए ने क्या काम किया? इस एसआईआरएनए ने एसआईआरएनए ने क्या काम किया? ये जो जीन बना रही थी ये एमआरएनए, इस जीन से क्या बन रहा था? एमआरएनए। अगर ये एमआरएनए आगे प्रोटीन नहीं बना पाएगा तो बताओ क्या नीमेटोड जिंदा रह सकता है? नीमेटोड जिंदा नहीं रह सकता। तो इसने यही काम किया, ये एसआईआरएनए गया और इस नीमेटोड की जो स्पेसिफिक एमआरएनए था, that is ये वाला जो एमआरएनए यहां पे बना था, ये वाला जो एमआरएनए था, इस, इस वाले एमआरएनए की एक्टिविटी जो थी उस एक्टिविटी को क्या कर दिया? साइलेंट कर दिया। इस एक्टिविटी को क्या कर दिया इसने? साइलेंट कर दिया। तो यही तो काम हुआ, हमने बोला silencing of specific mRNA of nematode, इस सिंगल स्टैंडर्ड सॉरी इस स्मॉल इंटरफेरिंग आरएनए ने क्या कर दिया, उस जीन से बनने वाले एमआरएनए को साइलेंट कर दिया जो कि वो प्रोटीन बना रहा था जो नीमेटोड के सर्वाइवल के लिए बेहद जरूरी थी। जब एमआरएनए साइलेंट हो गया तो अब वो प्रोटीन नहीं बन पाएगा। अरे जब प्रोटीन ही नहीं बन पाएगा तो बताओ मेरे को, क्या इस ट्रांसजेनिक प्लांट में, ट्रांसजेनिक प्लांट में ये नीमेटोड सर्वाइव कर पाएगा या इसमें इंफेक्शन कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। तो हमने बोला कि इसी वजह से parasite could not survive in a transgenic host. इस transgenic host plant that is tobacco plant में ये अपने पास पैरासाइट था, ये सर्वाइव नहीं कर पाया। तो ये पूरा का पूरा मेथड था, इसी को बोलते हैं RNAi, that is RNA interference technology. अब हमने ये पूरी की पूरी टेक्नोलॉजी एक समराइज फॉर्म में आप लोगों से बता दी है। ठीक है जी, यहां तक की बात क्लियर है। अब अपन थोड़ा आगे मूव करते हैं, आगे मूव करते हैं, हम बात करते हैं application of biotechnology in medicine. बेटा हमने बोला था biotechnology का यूज हमने थेरेप्यूटिक्स में भी किया था, दैट इज मेडिसिन को बनाने में भी किया था। आपको बता दूं कि पूरी दुनिया में रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का यूज करके लगभग थर्टी मेडिसिन है वो बनाई गई है और दुनिया में यूज ली जाती है। कितनी? थर्टी मेडिसिन है जिनको अप्रूवल मिल चुका है और उनको पूरी दुनिया में यूज किया जाता है। उन थर्टी में से ट्वेल्व ऐसी मेडिसिन है जिनको इंडिया में भी यूज किया जाता है, इंडिया में भी काम में लिया जाता है। तो टोटल कितनी को अप्रूव किया गया पूरी दुनिया में जेनेटिकल इंजीनियरिंग के थ्रू या मैं कहूं रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के थ्रू बनाई गई, टोटल थर्टी को पूरी दुनिया में अप्रूव मिला हुआ है यूज के लिए। और इंडिया में उन थर्टी में से कितने को यूज किया जाता है? ट्वेल्व को यूज किया जाता है। अब उसमें वन बाय वन करके बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इंसुलिन का फॉर्मेशन। किसका फॉर्मेशन? इंसुलिन का। बेटा आपको पता है इंसुलिन एक अपने पास हार्मोन है जो कि जो कि ब्लड में ग्लूकोज लेवल को कम करने का काम करता है। ऐसे पर्सन जिनमें ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बहुत ज्यादा हाई होता है, हम कहते हैं कि वो डायबिटिक पेशेंट है, दैट इज उन्हें है डायबिटीज मेलाइटस। और डायबिटीज मेलाइटस के ट्रीटमेंट में काम में लिया जाता है कौन? डायबिटीज मेलाइटस के ट्रीटमेंट में काम में लिया गया, वो लिया गया इंसुलिन। पहले क्या होता था, पहले अगर किसी पर्सन को डायबिटीज मेलाइटस है तो हम लोग उस पेशेंट को इंसुलिन देने के लिए काऊ और पिग जो थे उन काऊ और पिग को मारते थे और उनके शरीर से इंसुलिन को बाहर निकालते थे एंड देन उस पेशेंट को इंसुलिन देते थे। हमने देखा कि जब हमने वो इंसुलिन दिया जो कि हमने मार एनिमल्स को मार के बाहर निकाला था, उसकी वजह से बहुत सारे लोगों में एलर्जी के सिम्टम पाए। अब इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालने के लिए हमने क्या काम किया, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के थ्रू इंसुलिन बनाने की ठानी। अब सवाल था सर इंसुलिन जो था वो इंसुलिन बनता कैसे है? बेटा इंसुलिन का मैच्योरेशन कैसे होता है, बड़ी ध्यान से देखना। बेटा पैंक्रियाज की बीटा जो सेल्स थी वो बीटा सेल जो थी वो इंसुलिन हार्मोन का फॉर्मेशन करती है। एग्जैक्टली में उनमें सबसे पहले बनता है वो बनता है प्रो इंसुलिन। प्रो इंसुलिन जो था उसमें टोटल मिला के तीन पेप्टाइड होते हैं। कितने पेप्टाइड होते हैं? तीन पेप्टाइड होते हैं। ग्रीन वाला ए पेप्टाइड, ग्रीन वाला ए पेप्टाइड, ये जो आपको पर्पल वाला दिखाई दे रहा है ये सी पेप्टाइड, और ये जो रेड वाला आपको दिखाई दे रहा है इसको अपन बोलते हैं बेटा बी पेप्टाइड। टोटल मिला के कितने पेप्टाइड है इसमें? प्रो इंसुलिन में तीन पेप्टाइड है। अरे हाँ कि ना? हमने बोला जब ये प्रो इंसुलिन एक मैच्योर इंसुलिन में कन्वर्ट होगा तो मैच्योर इंसुलिन में कन्वर्ट होने के दौरान ये सी पेप्टाइड जो था ये इससे क्या हो जाएगा अलग, और एक मैच्योर इंसुलिन ऐसा दिखाई देगा जिसमें अपने पास दो पेप्टाइड चेन होगी, एक ए चेन एंड दूसरी बी चेन। ए चेन में होंगे वो होंगे 21 amino acid and B chain में होंगे 30 अमाइनो एसिड। मतलब एक मैच्योर अमाइनो एसिड, जो एक मैच्योर इंसुलिन था उस मैच्योर इंसुलिन में टोटल कितने अमाइनो एसिड्स है? टोटल 51 अमाइनो एसिड है। और ये दोनों के दोनों चेन जो थी ये आपस में जुड़ी होती है किससे? डाइसल्फाइड बॉन्ड से। मतलब एक मैच्योर इंसुलिन को देखोगे तो एक मैच्योर इंसुलिन में टोटल मिला के तीन डाइसल्फाइड बॉन्ड है, दो तो है ए एंड बी पेप्टाइड के बीच और एक है ए पेप्टाइड के बीच। मतलब दो तो इंटरमोलिकुलर डाइसल्फाइड बॉन्ड है और एक है इंट्रामोलिकुलर डाइसल्फाइड बॉन्ड। ये किसकी कहानी है? एक मैच्योर इंसुलिन की कहानी है। अब हुआ ये कि हम जब बैक्टीरिया में इंसुलिन बना रहे थे, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के थ्रू इंसुलिन बना रहे थे, तो ये प्रोसीजर काम में नहीं लिया जा रहा था, क्योंकि क्योंकि बैक्टीरिया के शरीर में इस प्रोसेस के थ्रू इंसुलिन बनाना पॉसिबल नहीं था, उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही थी। तो साइंटिस्ट लोगों ने क्या काम किया, एग्जैक्टली में हमने बोला कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के थ्रू इंसुलिन बनाने का काम सबसे पहले किया 1983 में। अपने पास एक अमेरिकन कंपनी आई थी जिसका नाम था इली लिली। इस इली लिली नाम की कंपनी ने सबसे पहले रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के थ्रू इंसुलिन बनाया और उस इंसुलिन को मार्केट में बेचा। वो बेचा ह्यूमुलिन के नाम से। किस नाम से? ह्यूमुलिन के नाम से। कौन सी कंपनी ने? हमने बोला अपने पास है एली लिली नाम की कंपनी, जो कि एक अमेरिकन कंपनी थी, इसने 1983 में किया। अब सवाल था सर 1983 में इसने इंसुलिन बनाया कैसे? बेटा उसने क्या कहा कि इंसुलिन में, एक मैच्योर इंसुलिन में कितनी पॉलीपेप्टाइड चेन है? बोला दो है, एक तो ए चेन है और एक बी चेन है, और दोनों के बीच कौन सा बॉन्ड था? Disulphide bond. तो इसने क्या काम किया कि सबसे पहले लैब में आर्टिफिशियली वो जीन बनाई जो कि ए, ए पेप्टाइड का फॉर्मेशन करती थी। हमने बोला ये वाली जो जीन है ये वो जीन है जो ए पेप्टाइड का फॉर्मेशन करती है। फिर लैब में वो जीन बनाई जो बी पेप्टाइड का फॉर्मेशन करती है। हमने बोला ये वाली जीन वो जीन है जो कि बी पेप्टाइड का फॉर्मेशन करती है। अब इन दोनों जीन को अलग अलग ई कोलाई बैक्टीरिया में ट्रांसफर कर दिया। किसकी हेल्प से? वेक्टर की हेल्प से, प्लाज्मिड वेक्टर की हेल्प से इस ई कोलाई बैक्टीरिया में जीन ट्रांसफर कर दी। कौन सी? जो ए पेप्टाइड का फॉर्मेशन करवाती थी। इस वाले ई कोलाई बैक्टीरिया में इस जीन को ट्रांसफर कर दिया जो कि किसका फॉर्मेशन करवाती थी, बी पेप्टाइड का फॉर्मेशन करवाती थी, और इन बैक्टीरियाज की ग्रोथ करवाई कल्चर मीडियम में। जब कल्चर मीडियम में ग्रोथ करवाई तो हमने बोला इस वाले बैक्टीरिया में जीन कौन सी थी, ए पेप्टाइड वाली, तो इसमें किसका फॉर्मेशन हुआ, ए पेप्टाइड का फॉर्मेशन हुआ। इस बैक्टीरिया में कौन सी जीन थी, बी पेप्टाइड वाली, तो इस बैक्टीरिया में किसका फॉर्मेशन हुआ, बी पेप्टाइड का फॉर्मेशन हुआ। अब इस में क्या किया साइंटिस्ट लोगों ने, इन बैक्टीरिया के शरीर से इन A peptide and B peptide को बाहर निकाल लिया। इधर दे लीजिए, ये मेरे पास ए पेप्टाइड को बाहर निकाल लिया और इधर मेरे पास किसको बाहर निकाल लिया, बी पेप्टाइड को बाहर निकाल लिया। हमने बोला ये मेरे पास ए पेप्टाइड, ये मेरे पास है वो अपने पास है B peptide. A peptide and B peptide को बाहर निकाल लिया। अब बड़ा काम क्या था कि A peptide and B peptide दोनों अलग अलग है, इंसुलिन बनाने के लिए दोनों के बीच क्या बनवाने पड़ेंगे, डाइसल्फाइड बॉन्ड बनवाने पड़ेंगे। एंड ए में तो एक खुद भी that is intramolecular disulphide bond था, तो हमने बोला इन दोनों को बाहर निकाला एंड लैब में आर्टिफिशियली दोनों के बीच कैसा बॉन्ड बनवा दिया, डाइसल्फाइड बॉन्ड बना दिया, तब जाके अपने पास बना मैच्योर इंसुलिन। तो ध्यान रखना, इली लिली कंपनी ने, या मैं कहूं रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के थ्रू जब भी मैच्योर इंसुलिन बनाया जाता है तो उसमें ए पेप्टाइड की जीन जो थी आर्टिफिशियल जीन को अलग ई कोलाई में, बी पेप्टाइड वाली को अलग ई कोलाई में, एंड दोनों ई कोलाई से आइसोलेट किया जाता है, निकाला जाता है ए एंड बी पेप्टाइड को, फिर लैब में आर्टिफिशियली उनके बीच डाइसल्फाइड बॉन्ड बनवा के मैच्योर इंसुलिन बनाया जाता है। और आजकल इसी ये जो जेनेटिकल इंजीनियरिंग के थ्रू इंसुलिन जो हमने बनाया, एग्जैक्टली में इसी इंसुलिन का हम यूज करते हैं डायबिटीज मेलाइटस के ट्रीटमेंट में। पेशेंट को आजकल ये इंसुलिन देते हैं। मतलब अब हमें हमें पिग एंड जो काउज थी उनको मारने की जरूरत नहीं है, हमारे पास ये जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का इंसुलिन है इसी से हम ट्रीटमेंट कर देते हैं। चलूं मैं आगे, नेक्स्ट आगे देखिएगा। अगला अपने पास था जीन थेरेपी। बेटा सीधी सी बात है, जीन थेरेपी नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें हम एक हार्मफुल जीन को निकाल के और उसकी जगह हेल्थी जीन डाल रहे हैं। की जगह क्या डाल रहे हैं, हेल्थी जीन डाल रहे हैं। बोलो हाँ कि ना? या किसी पर्सन में एक, एक हेल्थी जीन को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, किस लिए? किसी भी, किसी भी एबनॉर्मल जीन की जगह, ताकि वो पर्सन जो था उस पर्सन में नॉर्मल फंक्शनिंग हो पाए। क्योंकि जो एबनॉर्मल जीन है, जो एबनॉर्मल जीन है, जो कि म्यूटेंट जीन है, उस म्यूटेंट जीन से वो प्रोटीन नहीं बन पा रही थी जो कि बॉडी की नॉर्मल फंक्शनिंग के लिए जरूरी थी। इसलिए हमने बाहर से हेल्दी जीन को उसकी बॉडी में डाला और वो प्रोसेस क्या था, जीन थेरेपी। अब जीन थेरेपी का बारे में बात करके चले तो फर्स्ट क्लिनिकल जीन थेरेपी जो की गई वो 1990 में एक 4 साल की बच्ची में की गई। किसमें की गई? 1990 में 4 साल की बच्ची में सबसे पहले एक सक्सेसफुल जीन थेरेपी की गई। अब उस बच्चे के साथ क्या दिक्कत थी बेटा? एग्जैक्टली में उस बच्चे के साथ दिक्कत थी कि उस बच्ची की उस जीन में म्यूटेशन हो गया था जो कि एडीए एंजाइम का फॉर्मेशन करवाती थी। ADA that is adenosine deaminase. Adenosine deaminase enzyme का फॉर्मेशन करने वाली जीन जो थी उसमें क्या हो गया था? म्यूटेशन। और उस जीन में म्यूटेशन की वजह से बच्ची के शरीर में एडीए एंजाइम नहीं बन रहा था, या मैं कहूं एडीए एंजाइम की क्या थी? डिफिशियंसी थी। आपको बता दूं ये एडीए एंजाइम जो था, ये एडीए एंजाइम का हमारी इम्यूनिटी में बहुत बड़ा रोल होता है, इसीलिए लिखा कि this enzyme is crucial for immune system to function. हमारे इम्यून सिस्टम के काम करने में और बॉडी की इम्यूनिटी में इस एडीए एंजाइम का बहुत बड़ा रोल होता है, और इस बच्ची के शरीर में यही एंजाइम नहीं बन रहा था। सवाल था सर आपने बोला ये एंजाइम इसलिए नहीं बन रहा था कि ये जो चार साल की बच्ची थी इसमें उस जीन में म्यूटेशन हो गया था जो एडीए एंजाइम बनवा रही थी, दैट इज उस जीन को अपन बोल देते एडीए जीन। एडीए जीन में क्या हो गया था? म्यूटेशन। अब वो जो म्यूटेशन हुआ उस म्यूटेशन में क्या हुआ था? हमने बोला इसमें एडीए जो जीन थी उसमें हो गया था डी, उसका हो गया था डिलीशन। तो जब भी पूछे कि बताओ बताओ ये जो बच्ची थी इस बच्ची में ये अपने पास एडीए डिफिशियंसी क्यों हुई, तो आप कहोगे कि एडीए डिफिशियंसी इसलिए हुई क्योंकि उसमें एडीए वाली जीन जो थी उस जीन का क्या हो गया था? डिलीशन हो गया था, या मैं कह दूं उसमें म्यूटेशन हो गया था, जिससे बच्ची में एडीए एंजाइम नहीं बन पा रहा था। अब सवाल था सर एडीए एंजाइम की डिफिशियंसी हो गई थी, इसको सही कैसे करें? बेटा इसको सही करने के तीन तरीके अपन अपना सकते थे। सबसे पहला, सबसे पहला था एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी, कि हम उस पेशेंट को एडीए एंजाइम के इंजेक्शन देते रहे। एडीए एंजाइम के क्या देते रहे? इंजेक्शन। पहला तरीका ये था। दूसरा तरीका था कि भैया हमने बोला कि इम्यून सिस्टम और लिम्फोसाइट की एक्टिविटी के लिए ये अपने पास एडीए एंजाइम बेहद जरूरी है और लिम्फोसाइट का फॉर्मेशन बोन मैरो में होता है। तो दूसरा तरीका था कि उस पर्सन की बो, में बोन मैरो का ट्रांसप्लांटेशन कर दिया जाए। तीसरा तरीका मेरे पास था जीन थेरेपी। तीसरा तरीका मेरे पास था जीन थेरेपी। आपको बता दूं कि पहला और दूसरा तरीका है वो कंप्लीट क्योर नहीं है, लेकिन अगर जीन थेरेपी जो थी ये जीन थेरेपी में हेल्थी, हेल्थी जीन को अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज में इंट्रोड्यूस किया जाए तो it may be complete cure of, complete cure of क्या? एडीए। अरे हाँ कि ना? तो ये कंप्लीट क्योर हो सकता है किसका? एडिनोसिन डी एमिनेज डिफिशियंसी का कंप्लीट क्योर हो सकता है। कब? जब हेल्दी जीन को इंट्रोड्यूस किया जाए। कब? अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज में। तो हाँ कि ना? तो ये तीन तरीके हो सकते हैं। हम बात कर रहे हैं कौन से तरीके के बारे में? थर्ड वाले तरीके के बारे में। बड़े ध्यान से देखिएगा। थर्ड तरीका क्या था? थर्ड तरीके में क्या काम किया हमने? बोला ये अपने पास पेशेंट है, इस पेशेंट के शरीर में, इस पेशेंट के शरीर में ऐसी लिम्फोसाइट्स है जिनमें एडीए जीन नहीं है। तो हमने क्या काम किया, इसकी बॉडी से लिम्फोसाइट जो थी उनको कलेक्ट किया। ये लीजिए, इस जगह पे इस कल्चर मीडियम में लिम्फोसाइट्स को ले लिया, सेल्स को ले लिया। अब, अब आपको पता है कि एनिमल्स में जीन ट्रांसफर में हम काम में लेते हैं वो डिसआर्म्ड रिट्रोवायरस को काम में लेते हैं। अब हमने यही काम किया कि हमने क्या काम किया, introduction of ADA cDNA into lymphocytes by disarmed retrovirus. अरे रिट्रो डिसआर्म्ड रिट्रोवायरस की हेल्प से ये जो एडीए जीन वाला जो अपने पास सीडीएनए था उस सीडीएनए को इंट्रोड्यूस किया। अरे जब सीडीएनए को इंट्रोड्यूस किया किसकी हेल्प से, रिट्रोवायरस की हेल्प से, मतलब यहां पे हमने रिट्रोवायरस को इंट्रोड्यूस कर दिया। उस रिट्रोवायरस की वजह से कुछ एक, कुछ एक अपने पास लिम्फोसाइट थी जिनमें वो सीडीएनए और वो जीन पहुंच गई और कुछ एक में नहीं पहुंची। आप देख रहे हो रेड रेड वाला था उनमें तो वो सीडीएनए पहुंच गया, दैट इज जीन पहुंच गई, और ये जिनमें रेड नहीं है उनमें नहीं पहुंची। बोलो हाँ कि ना। तो अपने पास जिनमें पहुंच गई एग्जैक्ट में यही तो मेरे पास डिजायर्ड सेल है, दैट इज रिकॉम्बिनेंट सेल है। बोलो हाँ कि ना। तो हमने क्या काम किया, डिफरेंट टाइप के सिलेक्शन मेथड यूज किए और इन रिकॉम्बिनेंट सेल को यहां से क्या कर लिया, अलग कर लिया, सेलेक्ट कर लिया। ये लीजिए हमने रिकॉम्बिनेंट सेल को यहां पे सेलेक्ट कर लिया। ये जो रिकॉम्बिनेंट सेल है एग्जैक्टली में नहीं बोलते, जेनेटिकली मॉडिफाइड सेल। अब हमारे पास रिकॉम्बिनेंट सेल आ गई और हमें इन रिकॉम्बिनेंट सेल्स को लार्ज स्केल पे चाहिए, तो हमने इन रिकॉम्बिनेंट सेल को में बहुत तेजी से तेजी से मल्टीप्लिकेशन करवाया ताकि इन सेल्स को लार्ज स्केल पे क्या कर सके, प्रोड्यूस कर सके, इनके नंबर बहुत ज्यादा बढ़ा सके। अब आपको पता है ये सेल तो बन गई, लेकिन हमारी ये जो सेल थी ये इमोर्टल तो नहीं थी, इनका एक फिक्स लाइफ स्पैन था। एक फिक्स लाइफ स्पैन के बाद, एक पूरा जीवन करने के बाद इनका मरना निश्चित था। तो हमने क्या काम किया, ये खूब सारी सेल में से कुछ एक सेल जो थी वो कुछ एक सेल पेशेंट की बॉडी में इंजेक्ट कर दी। अरे हाँ कि ना, वो कुछ एक सेल पेशेंट की बॉडी में इंजेक्ट कर दी। अब वो सेल अपना लाइफ स्पैन पूरा करेगी तो उन सेल की क्या हो जाएगी, डेथ। उन सेल की डेथ होगी तो फिर हम नई सेल अपन इंजेक्ट कर देंगे। तो कहने का मतलब यह था कि जीन थेरेपी में ये जो हमने सेल बनाई, इन सेल्स को पीरियोडिकली थोड़े थोड़े टाइम इंटरवल के बाद बार बार पेशेंट की बॉडी में इन्फ्यूजन करना पड़ता है, इंजेक्ट करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि ये इमोर्टल सेल नहीं है। यही कहानी एनसीईआरटी माता ने दे रखी। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। आगे था मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस टेक्नोलॉजी। बेटा मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस टेक्नोलॉजी में एग्जैक्टली में पहले हमारे पास क्या था कि हम जो पुराने कन्वेंशनल और ट्रेडिशनल मेथड यूज कर रहे थे, जिनमें हम लोग ब्लड टेस्ट कर रहे थे, दैट इज सीरम यूरिन का टेस्ट कर रहे थे, ब्लड टेस्ट कर रहे थे और ब्लड टेस्ट करके फिर डिजीज का डायग्नोसिस कर रहे थे। एग्जैक्टली में जब ब्लड टेस्ट के थ्रू डिजीज का डायग्नोसिस कर रहे थे, सीरम टेस्ट के थ्रू कर रहे थे, यूरिन टेस्ट के थ्रू कर रहे थे, तो उस टाइम पे डिजीज जो थी वो बॉडी में बहुत ज्यादा स्प्रेड हो चुकी थी, मतलब पैथोजन के नंबर बॉडी में थे बहुत बहुत ज्यादा, तभी तो वो वहां पे अपीयर हुए थे, दैट इज यूरिन में, सीरम में, ब्लड में अपीयर हुए थे। बोलो हाँ कि ना। अगर हम ये चाहते थे कि यार डिजीज को अर्ली अर्ली स्टेज में ही डायग्नोसिस करें, तो डिजीज को अर्ली स्टेज में डायग्नोसिस करने के लिए हमने मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस टेक्निक्स को यूज किया। उन टेक्निक्स में हम बात करके चले पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। बेटा पॉलीमरेज चेन रिएक्शन में हम अर्ली स्टेज में ही जब पैथोजन बॉडी में बहुत थोड़े से हैं तभी उनके जेनेटिक मटेरियल का एम्प्लीफिकेशन कर लेते हैं और उस एम्प्लीफिकेशन के थ्रू हम एचआईवी एड्स को अर्ली स्टेज में डिटेक्ट कर सकते हैं या कैंसर सेल में म्यूटेशन को भी अर्ली स्टेज में डिटेक्ट कर सकते हैं। दूसरी थी recombinant DNA technology by using probe. इसमें हम डीएनए एंड आरएनए प्रोब को यूज करते हैं और वो प्रोब जो था उस पर रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल की लेबलिंग होती है या टैगिंग होती है। बोलो हाँ कि ना। तो ये जो प्रोब था इस प्रोब के बेसिस पे हम चेक कर लेते हैं कि जो अपने पास जीन है वो नॉर्मल जीन है कि म्यूटेंट जीन है, क्योंकि ये प्रोब जो होता है ये नॉर्मल जीन का कॉम्प्लीमेंट्री होता है, तो इसके बेसिस पे हम पता लगा सकते हैं। तीसरा था एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे। ये एलिजा जो टेस्ट था ये एग्जैक्टली में एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन पे बेस्ड था। इसके बेसिस पे भी हम डिजीज को अर्ली स्टेज में डायग्नोसिस कर सकते हैं, ताकि अगर अर्ली स्टेज में डायग्नोसिस किया तो उसको क्योर करने के चांस बहुत ज्यादा बढ़ गए। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला था ट्रांसजेनिक एनिमल्स। यार हमने बात किया था ट्रांसजेनिक प्लांट। ट्रांसजेनिक प्लांट वो थे जिनके जेनेटिक मटेरियल जो था उसको मॉडिफाइड किया गया था या मैनिपुलेट किया गया था। तो जब किसी प्लांट के जेनेटिक मटेरियल को मैनिपुलेट कर दिया जाए तो ऐसे प्लांट को अपन बोल देंगे ट्रांसजेनिक प्लांट या जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट या अपन ने बोला टेलर मेड प्लांट। जब किसी एनिमल के जेनेटिक मटेरियल को मॉडिफिकेशन कर दिया जाता है तो ऐसे एनिमल को बोलते हैं ट्रांसजेनिक एनिमल। और आपको बता दूं कि मोर देन 95% एनिमल जो है वो अपने पास ट्रांसजेनिक एनिमल क्या है, अपने पास माइस है। मोर देन 95% ट्रांसजेनिक एनिमल क्या है, माइस है। अब सवाल था सर ये ट्रांसजेनिक एनिमल थे, इनका यूज क्या था? बच्चे अपन बात करते हैं। सबसे पहला यूज था normal physiology and development. Exactly mean transgenic animal में एनिमल में हम किसी भी जीन के रेगुलेशन के बारे में पता लगा सकते हैं एंड दूसरा यह भी पता लगा सकते हैं कि वो जो जीन थी उस जीन से उस एनिमल की फिजिकल एक्टिविटी ऑफ बॉडी कैसे अफेक्ट होती है एंड एनिमल का डेवलपमेंट कैसे अफेक्ट होता है। ये सारा का सारा आइडिया किसमें लगा सकते हैं, ट्रांसजेनिक एनिमल में, वो स्पेसिफिक जीन ट्रांसफर करके लगा सकते हैं। नेक्स्ट, दूसरा स्टडी ऑफ डिजीज। बेटा अपन ने बहुत सारी डिजीज को भी ट्रांसजेनिक एनिमल पे स्टडी किया है, जैसे फिनाइल कीटोयूरिया को किया है, अपने सिस्टिक फाइब्रोसिस को किया है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस वगैरह को, बहुत सारी डिजीज को भी अपन ट्रांसजेनिक एनिमल पे स्टडी कर सकते हैं। तीसरा बायोलॉजिकल प्रोडक्ट। बेटा बहुत सारे बायोलॉजिकल प्रोडक्ट हमने ट्रांसजेनिक एनिमल से प्रोड्यूस किए हैं। लाइक सबसे फेमस एग्जांपल, हमने अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन जो प्रोटीन थी, जो एंजाइम था, वो प्रोड्यूस किया है। वो प्रोड्यूस किया किससे, एक ट्रांसजेनिक सीप से। हाँ कि ना? आपको बता दूं ये अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन जो एंजाइम था, ये एंजाइम एम्फाइसीमा डिजीज जो थी।
जो कि जनरली एक्सेस सिगरेट स्मोकिंग की वजह से हो रही थी, इसके ट्रीटमेंट में यूज होता है। इसी तरह हमने और भी दूसरे प्रोडक्ट बनाए हैं जो कि phenylketonuria, cystic fibrosis etcetera disease के ट्रीटमेंट में यूज होते हैं। अपने पास दूसरा बड़ा फेमस एग्जांपल है, हमने human alpha lact albumin protein बनाई। ये human alpha lact albumin protein जो होती है ये अपने पास प्रोड्यूस की गई, ये प्रोड्यूस की गई 1997 में एक ट्रांसजेनिक काउ से, जिसको बोला था रोजी काउ। एग्जैक्टली में इस रोजी काउ के मिल्क में प्रेजेंट होती है human alpha lact albumin protein, और ये एक लीटर मिल्क में 2.4 ग्राम प्रोटीन प्रेजेंट होती है। मतलब इस रोजी काउ का जो मिल्क है उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू है वो बहुत ज्यादा है, जो कि बच्चे की ग्रोथ डेवलपमेंट में बहुत ज्यादा हेल्प करती है, उसे हेल्दी रखने के लिए, उसकी अच्छी ग्रोथ के लिए, बॉडी की अच्छी इम्यूनिटी के लिए बेहद जरूरी है। नेक्स्ट, अपन इन ट्रांसजेनिक एनिमल्स का यूज करते हैं वैक्सीन की सेफ्टी में, कि कोई भी वैक्सीन जो थे वो वैक्सीन अपन बना रहे हैं, उस वैक्सीन का कितना डोज देना चाहिए, वो सेफ है कि नहीं है, दैट इज क्लिनिकल ट्रायल्स वाले फेज में हम इनका यूज करते हैं। नेक्स्ट, केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग, कि कोई भी मेडिसिन जो थी उसका कितना डोज देना है, कितना डोज सफिशिएंट रहेगा और उसकी वजह से कोई एलर्जी, कोई रिएक्शन तो नहीं हो रही, वो सारी सारी स्टडी में भी किसका यूज करते हैं, ट्रांसजेनिक एनिमल्स का यूज करते हैं। तो ये सारे के सारे यूज थे किसके, ट्रांसजेनिक एनिमल्स के। अगली बात करते हैं, अपनी बात करते हैं एथिकल इश्यूज। बेटा एथिकल इश्यूज में क्या काम किया कि साइंटिस्ट लोग जो था वो ह्यूमन जो था वो जो नहीं बोलने वाले एनिमल्स जो थे, जो अपने पास ऑर्गेनिज्म जो थे, उन ऑर्गेनिज्म पे लगातार लगातार स्टडीज कर रहा था, उनके जेनेटिक मैटर को मैनिपुलेट कर रहा था। तो ये इन्होंने कहा किया कि यार ह्यूमन बीइंग पे भी एक लगाम कसनी चाहिए, उसे भी थोड़ी सी मोरालिटी दिखानी चाहिए कि वो इस तरह से तो इन लिविंग ऑर्गेनिज्म को एक्सप्लोइट कर रहा है, तो क्योंकि इनके जेनेटिक मटेरियल जो था उनमें बहुत ज्यादा चेंज कर रहा है, जिससे इनकी बॉडी पर बहुत सारे एडवर्स इफेक्ट पड़ रहे हैं। बोलो हाँ कि ना। तो ये सारी की सारी चीजों के लिए बनाए गए, वो बनाए गए ethical issues, that is bioethics. मतलब यहां पे कुछ स्टैंडर्ड पैरामीटर सेट किए गए जिसमें यह बोला गया कि भैया आप किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में इस हद तक काम कर सकते हो, इससे बियॉन्ड आप काम नहीं कर पाओगे। और अपने इन सारी चीजों की निगरानी के लिए एक कमेटी बनाई जिसको बोलते हैं GEAC, that is genetic engineering approval committee. बेटा जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी का क्या काम था? ये जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी जो थी ये जीएम रिसर्च की वैलिडिटी जो थी वो कितने दिन तक वैलिड होनी चाहिए, ये जीएम रिसर्च की वैलिडिटी देने को बताने का काम कर रही थी, उसको बताने का काम कर रही थी, पहला काम। और दूसरा, जो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म या जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म के प्रोडक्ट जो हमने सोसाइटी के लिए, ह्यूमन के लिए के लिए या यूज के लिए, जो कॉमर्शियली यूज के लिए जो हमने इंट्रोड्यूस करे हैं, उनकी सेफ्टी के बारे में डिसाइड कर रही थी। तो इसका डिसीजन लेना था, दो डिसीजन बहुत इंपॉर्टेंट लेने थे कि जेनेटिकली मॉडिफाइड।
ऑर्गेनिज्म वाली जो रिसर्च थी, तो रिसर्च ऑफ जीएम के बारे की वैलिडिटी के बारे में इसी को डिसीजन लेना था। एंड दूसरा जो जीएम जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म जो इंट्रोड्यूस किए गए या उनका प्रोडक्ट जो इंट्रोड्यूस किया उसकी सेफ्टी के बारे में बताना था कि बताओ वो सोसाइटी के लिए, ह्यूमन वेलफेयर के लिए कितना यूजफुल है, कहीं उसकी वजह से कोई हार्म तो नहीं हो सकता। वो सारा का सारा कौन डिसाइड कर रहा था, कौन उसकी निगरानी कर रहा था, वो सारा का सारा कर रहा था G E A C, genetic engineering approval committee. नाम एंड फुल फॉर्म याद रखनी बड़ा इंपॉर्टेंट है। <coughs> अगला था बायो पेटेंट। सवाल था सर बायो पेटेंट क्या था? यार आपको पता है कि एक रिसर्चर जो है, वो रिसर्चर जो है या एक रिसर्च करने वाला जो साइंटिस्ट है वो अपनी पूरी जिंदगी किसी भी रिसर्च को करने में लगा देता है। तो अब ये पेटेंट जो था, ये पेटेंट उस रिसर्चर को एक राइट देता था कि उसने जो इन्वेंशन किया, किसी भी इन्वेंटर और रिसर्चर को ये राइट देता था कि जो भी तूने इन्वेंशन किया, रिसर्च किया है, इस रिसर्च का कोई भी पर्सन कॉमर्शियली यूज नहीं कर पाएगा जब तक कि तू उसे प्रॉपर अप्रूवल ना दे, ऑथेंटिकेशन ना दे, तब तक कोई भी उसका यूज नहीं कर सकता। तो इसी को बोलते थे बायो पेटेंट। तो बायो पेटेंट क्या था? A patent is a right granted by government to an inventor to prevent others from commercial use of his invention, कि उसने जो भी रिसर्च की है उसका कोई भी पर्सन उससे अप्रूवल लिए बिना यूज नहीं कर सकता था। तो इसी को बोलते हैं बायो पेटेंट। अब बायो पेटेंट जो दिया जा सकता है वो किस किस के लिए दिया जा सकता है? बायो पेटेंट एक नई इन्वेंशन के लिए दिया जा सकता है, पहली बात। दूसरा, बायो पेटेंट दिया गया जो पहले इन्वेंशन करी गई थी उसको इंप्रूव करके, सुधार करके आपने एक नई चीज बना दी, उसके लिए भी पेटेंट दिया जा सकता है। तीसरी बात, अरे तुमने कोई प्रोडक्ट बनाया, किसी पर्सन ने एक्स प्रोडक्ट बनाया था, उसका बनाने का तरीका अलग था, आपने सेम एक्स प्रोडक्ट बनाया, वो अलग तरीके से बनाया। जैसे कोरोना की वैक्सीन कोविशील्ड ने अपने अलग तरीके से बनाई, बायोएक्स वाले ने वो अलग तरीके से बनाई, तो उनका जो वैक्सीन बनाने का प्रोसीजर जो था वो दोनों का क्या था, अलग अलग। तो उन्होंने अपने प्रोसीजर को पेटेंट करा लिया कि भैया हमने इस प्रोसेस से प्रोडक्ट तैयार किया है, अगर कोई भी इस प्रोसेस को यूज करके प्रोडक्ट बनाएगा तो उन्हें पहले हमसे अप्रूवल लेना पड़ेगा, उससे पहले वो उसका यूज नहीं कर सकता। नेक्स्ट, हमने बोला कन, एक कंसेप्ट और एक डिजाइन। मान लीजिए कोई भी कंपनी, जैसे कार बनाने वाली कंपनी कार का कोई डिजाइन बनाती है, तो कोई भी दूसरी कंपनी सेम डिजाइन को नहीं बना सकती। क्यों? क्योंकि जो डिजाइन बनाने वाला था उस डिजाइन ने उस डिजाइन, डिजाइनर जो था उसने उस डिजाइन का कॉपी करा लिया कि मैंने इस कंसेप्ट को फॉलो करके या ये मैंने एक पर्टिकुलर डिजाइन बनाया, मेरे अलावा कोई भी इस डिजाइन को यूज नहीं कर पाएगा। अगर कोई करना चाहता है तो वो प्रॉपर मेरे से परमिशन ले, अप्रूवल ले। चले, तो इन चारों चीजों को मेनली हमने कंसीडर किया कि इन चीजों के लिए एक इन्वेंटर और रिसर्चर को हम क्या दे सकते हैं, वो हम उसको पेटेंट दे सकते हैं। नेक्स्ट सवाल था सर बायोपायरेसी का मतलब क्या था? बेटा पायरेसी का मतलब सीधा चोरी, कि अगर कोई भी रिसर्चर, कोई भी इन्वेंटर जो है उसने कोई रिसर्च करी है, कोई इन्वेंशन किया है, अगर कोई कंपनी उसके इन्वेंशन का बिना उससे अप्रूवल लिए, बिना उससे परमिशन लिए कॉमर्शियली यूज करती है, तो हमने कहेंगे कि भैया उसने उसकी रिसर्च की या रिसर्च के प्रोडक्ट की क्या कर ली, चोरी कर ली, तो इसे क्या बोलते हैं, बायो पायरेसी बोलते हैं। और इस बायो पायरेसी का सबसे फेमस एग्जाम्पल अपने पास है, वो है biopiracy of basmati rice. Biopiracy of basmati rice. सवाल था सर ये बायोपायरेसी क्या थी? बेटा पहले तो मैं बता दूं कि हमारे इंडिया में राइस की लगभग टू लैक्स वैरायटीज है। इंडिया में राइस की कितनी वैरायटीज है? लगभग टू लैक्स वैरायटी है, जिनमें से बासमती राइस की ही वैरायटीज कितनी है? 27, 27 वैरायटीज तो हमारे यहां कितनी है बासमती राइस की। मतलब बासमती राइस किसने बनाया था? हम इंडिया वालों ने बनाया था। लेकिन, लेकिन 1997 में अमेरिका की कंपनी ने इंडिया के बासमती राइस जो था वो बासमती राइस बनाया था इंडिया ने, लेकिन उसने अमेरिका में जाके पेटेंट करा लिया कि भैया देखो हमने ये राइस बनाया है। तो एग्जैक्टली में इंडिया से बिना परमिशन लिए, बिना परमिशन लिए उन्होंने इंडिया के द्वारा बनाए गए बासमती राइस को यूज किया, क्लेम किया और वहां जाके पेटेंट करा लिया। बोलो हाँ कि ना? तो ये क्या था? बासमती राइस की बायोपायरेसी करी गई थी। किसने? अमेरिकन कंपनी ने। कब की थी? 1997 में करी गई थी। और इसी के बाद इंडियन गवर्नमेंट जागी और उसने ऐसी चीज को दोबारा से ना हो, दोबारा से रिवाइज ना हो, रोकने के लिए सेकंड अमेंडमेंट लेके आया। किसमें? बायो पेटेंट लॉ और एक्ट में एक सेकंड अमेंडमेंट लेके आया, जिसको और ज्यादा स्ट्रिक्ट कर दिया गया ताकि ये हरकत कोई भी दोबारा से ना कर पाए। चलूं मैं आगे। नेक्स्ट, अगला मेरे पास है बायो रेमेडिएशन। बायो रेमेडिएशन के बारे में एनसीईआरटी ने बात नहीं कर रखी, लेकिन इसकी इतनी सी की बात है कि जब भी हम किसी, किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म के थ्रू, लिविंग ऑर्गेनिज्म के थ्रू किसी पॉल्यूटेंट और टॉक्सिन्स जो था उस टॉक्सिन्स को रिमूव करते हैं, कहां से? सॉइल से कर लो, वाटर से कर लो या एनवायरनमेंट से कर लो। तो जब भी किसी पॉल्यूटेंट को हम किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म के थ्रू रिमूव करते हैं तो उसी को बोलते हैं बायो रेमेडिएशन। और इसका सबसे फेमस एग्जांपल है स्यूडोमोनास पुटिडो, जिसको बोलते हैं सुपर बग और बोलते हैं ऑयल ईटिंग बग। ये ऑयल ईटिंग बग जो था ये क्या काम कर रहा था? सी में वाटर की सरफेस पे जो ऑयल की लेयर बन गई थी उस ऑयल की लेयर को खा के डिस्ट्रॉय करने का काम कर रहा था, ताकि लिविंग ऑर्गेनिज्म जो एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म जो थे उन एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म को उसके एडवर्स इफेक्ट से बचाया जा सके और वाटर पोल्यूशन को खत्म किया जा सके। ये सबसे फेमस एग्जाम्पल है किसका? बायो रेमेडिएशन का। बोलो हाँ कि ना?
तो यहां पे जाके अपना ये सेशन होता है खत्म। उम्मीद करता हूं आप इस सेशन का फुल एंजॉय कर रहे होंगे और एनसीईआरटी की मैंने लगभग हर पोर्शन को कवर करने की कोशिश की और कवर किया भी। आगे हम लेके मिलेंगे नया चैप्टर, तो मिलते हैं अगले लेक्चर में। तब तक के लिए आप सभी खुश रहें, सुरक्षित रहें। जय हिंद। Thank you, thank you very much.